हेलो बच्चों, आज की वीडियो में हम लोग कुछ conversion देखेंगे, जैसे methyl एमीन से ethyl एमीन कैसे बना सकते हैं या ethyl एमीन से methyl एमीन कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं दिया गया है कि अगर हमें methyl एमीन से ethyl एमीन बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे। और ये देख सकते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इक्यानवे में, तिरानवे में और अट्ठानवे में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले C H three N H two ये सूत्र लिखेंगे जो कि आपका methyl एमीन है, और फिर इसी की रिएक्शन कराएंगे N A N O two और एच सी एल से, यानी कि ये सोडियम नाइट्राइट है और एच सी एल है, इसके साथ रिएक्शन होगी तो हमारे पास सबसे पहले बनेगा यहाँ पर C H three O H, ठीक है। तो C H three O H ये आपका है मेथिल एल्कोहल, तो ये मेथिल एल्कोहल हो जाएगा। इसके बाद में मेथिल एल्कोहल की रिएक्शन कराएंगे पी बी आर थ्री से, ठीक है। तो इसके बाद में हमारे पास में यहाँ पर बन जाएगा C H three B R, यानी कि मेथिल ब्रोमाइड। फिर इस मेथिल ब्रोमाइड की रिएक्शन कराएंगे हम अल्कोहलिक पोटेशियम साइनाइड से, तो ये आपका अल्कोहलिक होगा पोटेशियम साइनाइड से। तो जब यहाँ पर रिएक्शन होगी के सी एन के साथ C H three B R की, तो यहाँ पर बन जाएगा आपका C H three C N, ठीक है। तो ये मेथिल साइनाइड हो जाएगा। फिर इसी मेथिल साइनाइड की रिएक्शन हम कराएंगे सोडियम और एथिल अल्कोहल से, ठीक है। तो सोडियम और एथिल अल्कोहल से जब मेथिल साइनाइड की रिएक्शन होगी तो हमारे पास में ethyl एमीन बन जाएगा। तो C H three C S, C H two N H two, ठीक है। तो इसी को कहा जाता है ethyl एमीन। ये दूसरा conversion है जिसमें से आपको ethyl एमीन से methyl एमीन बनाना है। तो अगर हमें ethyl एमीन से methyl एमीन बनाना है तब क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले ethyl एमीन का सूत्र लिखते हैं। तो C two H five N H two ये ethyl एमीन का सूत्र है। फिर इसकी रिएक्शन कराएंगे हम सोडियम नाइट्राइट और एच सी एल से, ठीक है। तो हमें यहाँ पर फिर प्राप्त हो जाएगा C two H five O H, ठीक है। तो ये एथिल अल्कोहल है। फिर इस एथिल अल्कोहल का हम अम्लीय डाइक्रोमेट यहाँ पर, जिसमें से सोडियम डाइक्रोमेट लेंगे N A two C R two O seven plus H two S O four, ठीक है। और फिर करेंगे इसका ऑक्सीडेशन, यानी कि अम्लीय डाइक्रोमेट की उपस्थिति में एथिल अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करने पर हमारे पास में फिर प्राप्त हो जाएगा ये आपका C H three C H O, जिसको हम एस्टल्डिहाइड कहते हैं। फिर इस एस्टल्डिहाइड का हमें करना होगा फिर ऑक्सीडेशन सेम कंडीशन में, यानी कि N A two C R two O seven plus H two S O four की उपस्थिति में जब इसका ऑक्सीडेशन करेंगे तो हम एस्टल्डिहाइड से एसिटिक अम्ल प्राप्त कर लेंगे, यानी कि C S three C double O H, ठीक है, ये एसिटिक अम्ल प्राप्त हो जाएगा। अब एसिटिक अम्ल के माध्यम से हम दो तरीके देखेंगे, जिसमें से सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो आपका एसिटिक अम्ल है इसकी रिएक्शन कराएंगे एच एन थ्री से, ठीक है, एच एन थ्री से रिएक्शन कराएंगे कंसंट्रेट H two S O four की उपस्थिति में, ठीक है। ये इतनी रिएक्शन आपके इसमें रिएक्शन है, यानी कि अगर आपको एसिटिक अम्ल की रिएक्शन हाइड्रोजोइक अम्ल से कराएं तो आपका सान एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में तो जो प्रोडक्ट बनेगा वो आपका स्मिथ प्रोसेस के अंतर्गत होता है। तो ये इतना प्रोसेस आपका स्मिथ प्रोसेस होगा, जिसमें से आपको फिर एटलीस्ट यहाँ पर C S three N H two बनता दिखाई देगा, ठीक है। तो एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा तरीका है जिसमें से आपको क्या करना है कि जो आपका ये एसिटिक अम्ल है इसकी रिएक्शन करा देनी है अमोनिया के साथ। तो जब अमोनिया के साथ रिएक्शन कराओगे तो यहाँ पर सबसे पहले बनेगा सी एस थ्री और सी ओ एन एच टू, तो ये हुआ आपका एस्टामाइड। फिर इस एस्टामाइड की रिएक्शन करानी पड़ेगी आपको ब्रोमीन और अल्कोहलिक के ओ एच के साथ। तो जब एस्टामाइड ब्रोमीन और अल्कोहलिक के ओ एच के साथ रिएक्शन करेगा तब हमारे पास में यहाँ पर C S two C S three N H two बनता दिखाई देगा, ठीक है। तो दो तरीके हैं आपको methyl एमीन बनाने के लिए इस्तेमाल करते हुए दिखाई देते हैं, ठीक है, जिसमें से एक आपका ये यहाँ पर C S three C double O से C S three N H two और दूसरा अगर यहाँ पर C S three C double O की रिएक्शन एन एच थ्री से करते हैं तो यहाँ एस्टामाइड बनता है और इस, इस एस्टामाइड की रिएक्शन बी आर टू और के ओ से कराने पर हमें यहाँ पर मेथिल एमीन प्राप्त होता दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये दो तरीके हैं जिनके माध्यम से आसानी से हम ethyl एमीन से methyl एमीन बना सकते हैं।